अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ग़ुलाम मुर्तज़ा और आप देख रहे हैं Facebook page being advisor and YouTube channel being advisor. दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आप videoediting करना सीख जाएं और यूट्यूब के ऊपर अपना चैनल बनाकर यूट्यूब के ऊपर videos अपलोड करें, तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि किस तरह आप videoediting सीख सकते हैं, कौन सा सॉफ्टवेयर यूज़ होगा videoediting के लिए, इसको किस तरह से इंस्टॉल करना है और इसको रजिस्टर किस तरह से करना है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें और फेसबुक पेज को लाइक करें। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले आपके पास filmora 9 का सेटअप होना चाहिए। filmora 9 एक सॉफ्टवेयर है जिसके ज़रिए से आप videoediting सीख सकते हैं। तो filmora 9 का सेटअप आपके पास होना चाहिए। ये filmora 9 का मेरे पास सेटअप पड़ा हुआ है। इसको आपने डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। यहाँ से ये इंस्टॉल हो जाएगा। जो जो इंस्ट्रक्शन पूछेगा वो आपने इंस्ट्रक्शन बता के नेक्स्ट करते जाना है। मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है तो मैं ये इंस्टॉल नहीं करूँगा। जब आपके पास ये इंस्टॉल हो जाएगा तो आपने इसकी एक्टिवेशन करनी है, रजिस्ट्रेशन करनी है। आपने यहाँ पे हेल्प के मेन्यू में जाना है और यहाँ पे एक्टिवेट filmora 9 के ऊपर आपने क्लिक करना है। मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। जब आपके पास ये इंस्टॉल होने के बाद रजिस्टर नहीं होगा तो आपके पास ये डिफरेंट ऑप्शंस देगा। यहाँ पे ये ईमेल पूछेगा और आगे सीरियल की या रजिस्ट्रेशन की पूछेगा, तो आपने उसके ऊपर क्लिक करना है और रजिस्ट्रेशन की एंड ईमेल आपको इस फाइल में मिलेंगी। ये जो नोटपैड की फ़ाइल है ये सारी ईमेल एंड रजिस्ट्रेशन कोड्स लिखे हुए हैं। आपने यहाँ से कोई भी आ, उसके अंदर फिट कर देना है। एक बात मैं आपको बताता चलूँ कि जब आपने filmora इंस्टॉल करना है या उसको एक्टिवेट करना है तो आपने नेट कनेक्ट नहीं करना है। जब आप filmora यूज़ कर रहे होंगे तो उस वक्त भी आपने नेट कनेक्ट नहीं करना है, अदरवाइज़ filmora डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो filmora 9 के ऊपर जाते हैं, ये या आप एक्टिवेट कर लेंगे इसको तो उसके बाद आप सारी फंक्शनैलिटी जो है इसकी परफॉर्म कर सकेंगे। सबसे पहले ये ऊपर इसके टाइटल बार होती है, यहाँ पे filmora 9 का आइकन लगा हुआ है, ये इसका मेन्यू है। यहाँ पे जो प्रोजेक्ट आपका होगा उसका टाइटल होगा और यहाँ पे इधर जो है ये क्लोजिंग ऑप्शंस है, ये मिनिमाइज है, ये स्क्रीन को स्मॉल या लार्ज करने के लिए, मैक्सिमाइज करने के लिए, और साथ में ये जो क्रॉस का बटन लगा हुआ है यहाँ से आप अपना प्रोजेक्ट क्लोज कर सकते हैं। ये पहला मेन्यू जो है यहाँ पर फाइल का मेन्यू है। इस मेन्यू के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डिफरेंट ऑप्शंस शो हो रही हैं। यहाँ से आप नया प्रोजेक्ट ओपन कर सकते हैं। ये पहला प्रोजेक्ट जो है वेब स्क्रीन का है।
जो कि डिफ़ॉल्ट होता है। कंट्रोल एन आप प्रेस करते हैं तो वो आपका नया प्रोजेक्ट जो है वो स्टार्ट हो जाता है। दूसरे नंबर पे इंस्टाग्राम के लिए आप वीडियो बनाना चाह रहे हैं तो आपने ये इंस्टाग्राम वाला सेलेक्ट करना है। ये पोर्ट्रेट और लैंडस्केप, ये दो चीज़ें होती हैं, पेज ओरिएंटेशन होती है या वीडियो ओरिएंटेशन होती है। आप किस तरह से वीडियो बनाना चाह रहे हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि एम एक्स प्लेयर के अंदर जब आप कोई भी वीडियो प्ले करते हैं तो वो पोर्ट्रेट मोड में प्ले होती है। तो आप इसको अगर अपनी वीडियो पोर्ट्रेट मोड में बनाना चाहते हैं तो आपने यहाँ पे ये सिलेक्ट करना है। और स्टैंडर्ड एक इसकी डायरेक्शंस हैं और लास्ट वाली जो है अगर आप सिनेमा में मूवी को लॉन्च करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे ये आपने सिलेक्ट करना है। उसके बाद दूसरे नंबर पे जो ऑप्शन है वो ओपन प्रोजेक्ट का है। आपने ऑलरेडी प्रोजेक्ट बनाए हुए हैं, जैसे कि ये मेरे पास कितने सारे प्रोजेक्ट पड़े हुए हैं, तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपका जो भी प्रोजेक्ट होगा वो ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट इसके बाद ऑप्शन जो है ओपन रिसेंट प्रोजेक्ट। ये ओपन रिसेंट प्रोजेक्ट वो प्रोजेक्ट हैं जो आपने पहले आ, कुछ दिनों में बनाए हुए हैं। आ, ये मैंने सारे प्रोजेक्ट इनके ऊपर काम किया हुआ है तो ये मेरे पास ये सारे शो हो रहे हैं। नेक्स्ट वन इंपोर्ट मीडिया, यानी कि आप अपने प्रोजेक्ट के अंदर कोई भी media file, audio, video, image वगैरह ऐड करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं। इसका और एक और तरीका भी है, वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। यहाँ से ये डिफरेंट ऑप्शंस हैं जिसके ज़रिए से आप प्रोजेक्ट के अंदर मीडिया ऐड कर सकते हैं। ये डाउनलोड मीडिया का ऑप्शन है। डाउनलोड मीडिया मीन्स के आप अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से कोई वीडियो या कोई fil इमेज या कोई स्टिकर वगैरह डाउनलोड करना चाह रहे हैं, फ़ोटोज़ डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद ये रिकॉर्ड मीडिया का ऑप्शन है। आप पीसी की स्क्रीन रिकॉर्ड करना चाह रहे हैं, यानी कि आपकी सिस्टम की स्क्रीन के ऊपर जो भी चल रहा है, आप लेट्स सपोज एक प्रेजेंटेशन दे रहे हैं, प्रेजेंटेशन बनाना चाह रहे हैं अपने माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के ऊपर, तो उसको आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो आप यहाँ से पीसी स्क्रीन के ऊपर क्लिक करके रिकॉर्ड कर सकते हैं। यहाँ से आप अपनी वॉइस जो है वो भी साथ रिकॉर्ड कर सकते हैं। और अगर आप अपनी इमेज वीडियो के अंदर एम्बेड करना चाह रहे हैं, यानी कि आप जो भी प्रेजेंटेशन दे रहे हैं उसके साथ साथ आपकी इमेज भी प्रेजेंटेशन के साथ आए, तो जब आपके लैपटॉप के ऊपर वेब कैम एम्बेडेड होगा तो आप यहाँ से वेब कैम के थ्रू अपनी पिक्चर या अपनी वीडियो लैपटॉप के अंदर बना सकते हैं। ये सेव प्रोजेक्ट का ऑप्शन है, यानी कि अपना प्रोजेक्ट आप सेव कर सकते हैं। और अगर आपने अपना प्रोजेक्ट ऑलरेडी सेव कर लिया है तो यहाँ से आप उसको नेम चेंज करके किसी और नेम से भी प्रोजेक्ट सेव कर सकते हैं। डिलीट रेंडर प्रीव्यू फाइल्स, कुछ फाइल्स जो आपने प्रीव्यू के लिए रखी हुई थी उनको आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। और ये डिफरेंट ऑप्शन नीचे हैं जो कि बाद में डिस्कशन की जाएगी। और ये एग्जिट आल्ट एफ फोर आप प्रेस करते हैं तो Filmora से आप एग्जिट हो जाएंगे। उसके बाद नेक्स्ट ये एडिट का ऑप्शन है।
यहाँ से आप अपनी जो भी मीडिया फ़ाइल होगी, कोई इमेज होगी, वॉइस होगी, उसको एडिट कर सकते हैं, कट, कॉपी, पेस्ट या डिलीट कर सकते हैं। ये टूल्स हैं, टूल्स का ऑप्शन जो है आप मीडिया को इंपोर्ट करने के लिए यूज़ होता है। ये ऊपर जितने भी मेन्यूज़ दिए हुए हैं इनके अल्टरनेटिव जो है ये नीचे भी है। ये नीचे जो मेन्यूज़ नज़र आ रहे हैं ये ऊपर वाले मेन्यूज़ का अल्टरनेटिव ही है। तो हम यहाँ पे चलते हैं मीडिया के ऊपर। यहाँ पे जो भी मीडिया आपने प्रोजेक्ट के अंदर अपलोड किया होगा वो यहाँ से शो होगा मीडिया। हमारे पास अब कोई भी मीडिया नहीं है तो इसलिए यहाँ पे कोई इमेज या कोई पिक्चर शो नहीं हो रही है। तो अगर आप चाहते हैं कि कोई इमेज, कोई रिकॉर्डिंग वॉइस या कोई वीडियो आप इसके अंदर अपलोड करें तो आप यहाँ से इंपोर्ट मीडिया फाइल्स करके इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये एक कोई मीडिया फाइल्स जो भी है आप चाह रहे हैं इसके अंदर ऐड करना आ, वो ऐड कर सकते हैं। हाँ, ये मेरे पास वीडियो कुछ पड़ी हुई है तो ये मैंने ओपन किया है तो ये इसके अंदर ऐड हो चुकी है। ठीक है, इसके बाद अगर आप चाह रहे हैं कोई मीडिया फ़ोल्डर इसके अंदर ऐड करना चाहें, यानी कि आपके पास कुछ इमेजेस हैं वो एक फ़ोल्डर में पड़ी हुई हैं, आप वो सारी इमेजेस ऐड करना चाह रहे हैं तो यहाँ से मीडिया फ़ोल्डर भी आप यहाँ पे ये आइकन्स वाला और जॉब्स वाला जो है ये फ़ोल्डर मैं सेलेक्ट करता हूँ तो ये पूरा फ़ोल्डर जो है वो आ चुका है। इसके अंदर ये ये इमेजेस थी तो ये सारी इमेजेस इसके अंदर अपलोड हो चुकी हैं। इससे इसका फ़ायदा ये है कि आप अगर एक से ज़्यादा इमेजेस अपने प्रोजेक्ट के अंदर इंपोर्ट करना चाह रहे हैं तो आप पूरा फ़ोल्डर इंपोर्ट करें। जो जो इमेजेस आपने इंपोर्ट करनी है उसको एक फ़ोल्डर में रखें और पूरा फ़ोल्डर इंपोर्ट कर लें। इससे नेक्स्ट ऑप्शन जो है इंपोर्ट फ्राम कैमरा और फ़ोन। फ़ोन या कैमरा के ज़रिए से आप जो कोई मीडिया आप इंपोर्ट करना चाहें, let's suppose आपके ऊपर लैपटॉप के ऊपर वेब कैम इंस्टॉल्ड है तो आप यहाँ से डायरेक्टली पिक्चर लेके भी इसके अंदर एम्बेड कर सकते हैं। मीडिया फेसबुक से मीडिया डाउनलोड कर सकते हैं, इमेजेस डाउनलोड कर सकते हैं, videos डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर download photos from Instagram, Instagram की पोस्ट जो हैं या videos जो हैं वो भी आप इसके अंदर अपलोड कर सकते हैं, एम्बेड कर सकते हैं। यहाँ पे ये फ़ोल्डर जो आ चुका है, एक फ़ोल्डर हमने अपलोड किया था, वो फ़ोल्डर का नेम आ रहा है, यानी कि प्रोजेक्ट मीडिया जो है वो चार चीज़ें हमारे पास आ रही हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पे जो है शेयर्ड मीडिया है, यानी कि हमने कुछ फाइल्स अगर शेयर की हुई हैं किसी दूसरे प्रोजेक्ट में या किसी दूसरे सिस्टम के साथ तो वो यहाँ पे शेयर्ड मीडिया आ जाएगा, या किसी शेयर्ड मीडिया को हमने एक्सेस किया हुआ है तो वो यहाँ पर आ जाएगा। नेक्स्ट है सैंपल कलर्स, यानी कि हम अपने वीडियो के अंदर कुछ कलर डालना चाह रहे हैं, जैसे कि ये सारे कलर हैं। ये कलर ब्लैक हो गया, ब्लू, आ, ये डिफरेंट कलर्स इसके अंदर ऐड हो चुके हैं। और अगर हम चाह रहे हैं कुछ सैंपल videos डालना चाहिए, ये सैंपल videos ऑलरेडी Filmora के अंदर अवेलेबल हैं, आप ये डाल सकते हैं। आ, ये जो पहली तीन चार हैं ये डाउनलोडेड हैं और बाकी ऐड नहीं होगी। जब आपके पास नेट चलेगा तो ये ऐड होगी, जब आप नेट चलाएंगे तो आपका Filmora जो है वो वर्क करना छोड़ जाएगा। तो आपने जब Filmora यूज़ करना है तो नेट का इस्तेमाल नहीं करना है, नेट डिस्कनेक्ट रखना है। अगर आप चाह रहे हैं कि नेट जो है आपका कनेक्टेड रहे तो फिर Filmora आप बाय करें, Filmora नाइन या इससे अपग्रेडेड वर्जन। ये सैम्पल videos के बारे में आपको बता दिया। ये आप यहाँ पे ऐड के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये ऐड हो जाएगी। इसको यहाँ से आप प्ले कर सकते हैं। आ, ये कलर चला है पहले जो हमने ऐड किया था, उसके बाद ब्लू और ये जो चेक्ड कलर हैं ये चलेंगे, उसके बाद आपकी वीडियो चलेगी। ये कलर आ रहे हैं और ये आगे नेक्स्ट आपकी वीडियो रन हो रही है, ये देखें जी, ठीक है। अब नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो ऑडियो का ऑप्शन है। अगर हम चाह रहे हैं कोई रिकॉर्डेड ऑडियो मीडिया के अंदर इंपोर्ट करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपने सेम एज it import करनी है, इंपोर्ट मीडिया फाइल्स, यानी कि अपने सिस्टम के अंदर से कोई फ़ाइल इंटर करनी है जो कि ऑडियो है, वॉइस ओवर है, तो वो आप यहाँ से इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। ये मेरे पास रिकॉर्ड पड़ा हुआ है, यहाँ पे ये म्यूज़िक पड़ा हुआ है, तो यहाँ से मैंने ये रिकॉर्डिंग सेलेक्ट की है। कोई भी रिकॉर्डिंग सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ से ये इसके अंदर आ चुकी है, ठीक है। और दूसरा ये कुछ ऑलरेडी बिल्टन वॉइसेस हैं जो कि Filmora के अंदर ही होती हैं। ये टोटल सेवेंटी सेवन हैं। यंग एंड ब्राइट है, आप यहाँ से कुछ ऐड करना चाह रहे हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से जो कुछ ऐड कर चुके हैं उसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ सेलेक्ट करके डिलीट, ये सिलेक्ट किया और यहाँ पे डिलीट, इस तरह से सारा रिकॉर्ड जो है वो आप डिलीट भी कर सकते हैं। अब मैं दोबारा से यहाँ से ये वॉइस ऐड करता हूँ। ये मसला दे रहा है कि आप ऑफलाइन हैं, ये डाउनलोडेड नहीं है, ये एक डाउनलोडेड है तो ये इसके अंदर ऐड हो चुकी है। इसको प्ले करेंगे तो ये आपके पास आ, इसकी जो भी वॉइस होगी वो आपको सुनाई देगी। नेक्स्ट ये टेंडर एंड सेंटिमेंटल्स हैं, रॉक, फ्लोक, ये डिफरेंट किस्म की कैटेगरीज हैं जो आपके पास यहाँ पे शो हो रही हैं, तो ये आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट है टाइटल्स।
टाइटल्स वो चीज़ होती है जो आपके वीडियो के ऊपर सबसे पहले नज़र आता है। आपकी वीडियो का आप इसको banner भी कह सकते हैं। अगर आप को इमेज एडिटिंग या designing नहीं आती है, banner design करना नहीं आता है, तो आप यहाँ से इजीली अपनी वीडियो का banner जो है, थंबनेल जो है वो इजीली यहाँ से design कर सकते हैं। सबसे पहले ये इसके अंदर 259 बैनर्स हैं जो कि कुछ डाउनलोडेड हैं और कुछ डाउनलोड होने वाले हैं। तो यहाँ से अगर हम सिलेक्ट करते हैं ओपनर्स, ओपनर्स वो चीज़ होती है जो कि आपके वीडियो की स्टार्टिंग में होती है। Let's suppose आपकी वीडियो Filmora के ऊपर ही है तो आप Filmora का नाम लिखेंगे, वीडियो का टाइटल लिखेंगे और यहाँ से ऐड किया मैंने, आ, ये ऐड कर दिया और इसको प्ले किया तो ये देखिए ये इस तरह आपका ओपनर आ जाएगा। वीडियो स्टार्ट आपकी यहाँ से होगी। इस तरह से आपका टेक्स्ट लिखा हुआ ओपनर जो है वो आएगा। ठीक है, अगर आप इसको एडिट करना चाह रहे हैं कि आपका यहाँ पे टाइटल टाइटल हेयर और your text here का ऑप्शन जो आ रहा है इसको ख़त्म करें, इसको एडिट करना चाह रहे हैं तो इसके ऊपर आपने डबल क्लिक करना है तो ये यहाँ से टेक्स्ट जो भी है चेंज हो जाएगा। अगर इसको आपने फॉर्मेटिंग करनी है तो आपने इसको सिलेक्ट करना है, यहाँ पे इसका टेक्स्ट स्टाइल चेंज कर लेना है जो भी आपने करना है। फ़ॉन्ट साइज़ इसका चेंज कर सकते हैं 125, इसको बोल्ड कर सकते हैं, इसको इटैलिक कर सकते हैं। ये इसकी अलाइनमेंट है, आपको इसके कहाँ पे रखना है, दरमियान में करना है, एक साइड में रखना है, टेक्स्ट को किधर रखना है। यहाँ से आप इसको इस तरह से इंक्रीज़ भी कर सकते हैं। अब आपको ज़ाहिरी फ़र्क पता चलेगा, ये दरमियान में हो गया, ये एक साइड पे और ये दूसरी साइड पे और ये जस्टिफाई हो गया। उसके पूरे के अंदर ये टेक्स्ट जो आपका लिखा हुआ आ गया। और अगर आप चाह रहे हैं कि इसके ऊपर कुछ एनिमेशन डालें, यानी कि आपका टेक्स्ट ऊपर से नीचे की तरफ आए या नीचे से ऊपर की तरफ आए, तो आपने यहाँ से इसके अंदर एनिमेशंस डाल लेनी है। ये मैंने एनिमेशन सेलेक्ट की, ओके किया और इसको वीडियो को स्टार्ट से प्ले किया तो ये आपका टेक्स्ट इस साइड से इसको आ चुका है। नेक्स्ट वन जो है ये आपके पास ओपनर्स हैं जितने भी हैं, ये अपनी वीडियो के स्टार्टिंग में आप इसको ऐड कर सकते हैं। और आगे टाइटल्स हैं, अगर आप ओपनर्स ऐड नहीं करना चाहते, जस्ट टाइटल लिखना चाहते हैं तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है, ओपनर को डिलीट कर दें, आ, इसके ऊपर क्लिक करें और यहाँ पे सेम एज it उसी तरह ही जैसे मैंने आपको पहले बताया है इसको एडिट कर सकते हैं आप। यहाँ पे अपनी वीडियो का टाइटल लिख सकते हैं, यहाँ पे आप अपने चैनल का नाम लिख सकते हैं। हाँ, इस इस तरह से आप इसकी एडिटिंग करते रहेंगे। ओके करना है, यहाँ से कुछ और भी हैं, आ, ये वाला अगर सेलेक्ट करते हैं तो ये देखें जी, ये आप इसको जहाँ पे मर्ज़ी ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं। ये मैंने उस साइड पे कर दिया है। ये आप अगर नीचे लाना चाह रहे हैं तो इसको नीचे ला सकते हैं।
ये टेक्स्ट जो है आप उठा के किसी और साइड पे लेना जा चाह रहे हैं तो लेके जा सकते हैं। इसकी आप अगर डायरेक्शन चेंज करना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आपने इस तरह इसको घुमाना है। माउस क्लिक करके इस तरह आप इसको घुमा सकते हैं। कोई भी टेक्स्ट है आप इसको घुमा सकते हैं। ये आपके पास सारे टाइटल्स हैं जितने भी हैं, ये आप यूज़ कर सकते हैं। लोअर थर्ड ये भी टाइटल्स ही हैं। आ, ये टाइटल्स इस तरह के हैं कि ये नीचे लिखे हुए आएंगे टाइटल। ये देखें, आ, वो जो मेन टाइटल है वो दरमियान में लिखा हुआ आता है, ये टाइटल नीचे लिखा हुआ आएगा। उससे नेक्स्ट जो है वो सब टाइटल्स हैं। सब टाइटल्स भी सेम एज it lower third की तरह ही हैं। ये सारे आपके पास सब टाइटल्स हैं, ये आप ऐड कर सकते हैं। End credits, end credits mean जब आपकी वीडियो एंड होती है तो उसके लास्ट पे आप कुछ लिखना चाह रहे हैं या कुछ कहना चाह रहे हैं अपने क्लाइंट्स को, तो आप इजीली कह सकते हैं। जैसे कि वीडियो के एंड पे आप कह रहे हैं, कहना चाह रहे हैं कि सब्सक्राइब माय चैनल या like my Facebook page being advisor, तो इस तरह से आप यहाँ पे लिख के अपने चैनल का नाम लिखें या कुछ और लिखना चाहें तो वो भी आप लिख के यहाँ पे आप वीडियो एंड कर सकते हैं। ये कुछ और चीज़ें हैं, ये भी टाइटल्स ही हैं, वो कुछ कस्टम टाइटल्स हैं, ये उसके अलावा और टाइटल्स हैं। Filmora इस तरह की आपको बहुत सारी फंक्शनैलिटीज़ परफॉर्म करने की एबिलिटीज़ देता है। ये मोर टाइटल्स हैं, इस तरह से आप टाइटल्स लिख सकते हैं। ये मैंने लिखा है तो इसको मैंने प्ले किया तो ये देखें ये इस तरह से आ गया। इसको आप एडिट भी कर सकते हैं, जो टेक्स्ट आप यहाँ पे लिखना चाहें लिख सकते हैं। ओके किया, ये सारे टाइटल्स ही हैं। अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ कि आपने देखा होगा कि जब न्यूज़ चैनल जो होते हैं वो अपनी न्यूज़ चैनल के ऊपर अपलोड कर रहे होते हैं या टीवी के ऊपर जो न्यूज़ आ रही होती हैं उसमें डिफरेंट किस्म की टेक्स्ट शो हो रहा होता है। आपने देखा होगा कि एक इधर नीचे पट्टी शो हो रही होती है, यहाँ पर इसके ऊपर और अलहदा ख़बर आ रही होती है, यहाँ पे चैनल का लोगो आ रहा होता है और इसके ऊपर एक बुलेटिन्स या अहम ख़बरें वो शो हो रही होती हैं, इसके ऊपर और अलहदा ख़बरें शो हो रही होती हैं। यहाँ पे हाफ स्क्रीन होती है जिसमें स्टूडियो वाले डिस्कशन कर रहे होते हैं और यहाँ पे इधर हाफ स्क्रीन लाइव चल रहा होता है। तो इस तरह आप किस तरह से वीडियो बना सकते हैं वो आपको मैं बताता हूँ। ये इसके अंदर डिफरेंट ट्रैक्स हैं, नीचे ये डिफरेंट ट्रैक्स हैं, ये ऑडियो ट्रैक है, ये वीडियो ट्रैक है और ये भी वीडियो ट्रैक है। ठीक है, अगर आप चाह रहे हैं कि आप के यहाँ पे चैनल का जो लोगो है वो आए, उसके बाद यहाँ पे एक टेक्स्ट मूव ऑन हो या वैसे टेक्स्ट लिखा हुआ आ जाए, यहाँ पे ऊपर टेक्स्ट लिखा हुआ आए, यहाँ पे हाफ स्क्रीन पे लाइव चल रहा हो या कोई और वीडियो चले और यहाँ पे कोई और वीडियो चले, तो मैं आपको बताता हूँ। आपने सबसे पहले करना क्या है कि ये पहले वाला ट्रैक जो है, track number two, track number one आपने सेलेक्ट करना है और इसके अंदर आपने ये वाला अपलोड कर देना है।
इसको आपने इस तरह इस्तेमाल करना है। इसको आपने सारे को थोड़ा सा छोटा कर लेना है ताकि एक साइड पे आ, ये आ सके। इसको आपने एक साइड पे सेट कर लेना है। ये देखें जी, अब ये आपकी वीडियो जो है यहाँ पर प्ले होगी, बाकी सारा टेक्स्ट खाली रहेगा, सिर्फ यहाँ पर आएगी। अब और चाह रहे हैं कि यहाँ पे आपका इसके साथ साथ एक और वीडियो यहाँ पर चले, तो मैं इसको ट्रैक नंबर टू में इसको ऐड करता हूँ। ठीक है, ये इसको उठा के मैंने थोड़ा सा इस साइड पे किया। अब इसको प्ले करते हैं तो ये सारे के ऊपर आएगा। ये देखें जी, ये इस सारे के ऊपर आ रहा है। इसको थोड़ा सा इस्तेमाल करना है आपने। ये टेक्स्ट जो है इसको भी आपने इस तरह इस्तेमाल करना है, इसको भी इस्तेमाल करना है, और इसको उठा के एक साइड पे इस कॉर्नर में ले जाते हैं हम। ये टेक्स्ट यहाँ पे और ये भी इसका हिस्सा है। ठीक है, अब इस वीडियो को दोबारा प्ले करते हैं। ये देखें, ये अलहदा वीडियो चल रही है और ये अलहदा वीडियो चल रही है। इसके अलावा अगर हम चाह रहे हैं कोई और एक चीज़ हम यहाँ पे ऐड करें तो ये ऐड टू प्रोजेक्ट हम करते हैं, ओपनर्स को ही ऐड करते हैं। यहाँ पे हम ओपनर ट्रैक नंबर एक यहाँ पे और ट्रैक ऐड करते हैं, ऐड वीडियो ट्रैक के नाम से थर्ड ट्रैक है, और इस थर्ड ट्रैक के अंदर हम अपलोड करते हैं ये वाला। ये ट्रैक आपने सेलेक्ट किया और इसके अंदर ये हमने अपलोड कर दिया। अब इसको ओपनर जो है ये उस तरह से एक्टिवेट नहीं होगा जिस तरह से हम करना चाह रहे हैं। जब इसको प्ले करेंगे तो ये टाइटल्स के लिए तो बेस्ट है, लेकिन अगर हम ओपनर की वीडियो करते हैं तो वो हमारी फुल प्ले होगी। बाकी जो हमने दूसरी videos या टाइटल्स अपलोड किए हैं वो इसके पीछे हाइड हो जाते हैं। ये देखें वीडियो अब चल रही है। अब ये सिर्फ ऊपर वाली वीडियो जो हमने ओपनर ऐड किया है वही चल रही है। तो इस तरह से हम ओपनर के ऊपर इसको एडिट नहीं कर सकते हैं, तो इसको हम डिलीट करते हैं और कोई और टाइटल इसके अंदर अगर हम चाह रहे हैं तो वो भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ से ये हम ऐड करते हैं थर्ड ट्रैक के अंदर, इसको इस तरह से करना है और ये आपका आ चुका है, ये देखें जी, ये वाला, ये टेक्स्ट हेयर, इसको आपने थोड़ा सा स्मॉल कर लेना है ताकि आपका व्यू अच्छा हो जाए, और इसको भी। अब इसको स्टार्ट से दोबारा प्ले करते हैं तो आपका सारा ये वाला टेक्स्ट भी यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है। ठीक है, इस तरह से आप जैसे न्यूज़ चैनल वाले न्यूज़ बनाते हैं तो आप इस तरह से बना सकते हैं। ये भी इसी की एक किस्म है, ओपनर्स ही हैं। अपनी वीडियो के साथ आप ओपनर्स ऐड कर सकते हैं।